जय हिंद। देखिए 16 फरवरी 2021 को परिवहन विभाग ने Fastag को कंपलसरी कर लिया। इसी के साथ भारत में Fastag कार्ड के जो यूजर हैं वो दो करोड़ हो गए और भारत सरकार को केवल नेशनल हाईवे पे, हम स्टेट हाईवे की बात नहीं कर रहे हैं, केवल नेशनल हाईवे पे पर डे इन Fastag के मदद से 80 करोड़ की रेवेन्यू होती है। सोचिए एक दिन में 80 करोड़ केवल इसी से रेवेन्यू होता है। ये रेवेन्यू कलेक्शन कौन करता है? तो एनईटीसी करती है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? National electronic toll collection. Toll उसे कहते हैं जो सड़क पर चलने के एवज में आपसे पैसे लिए जाते हैं। सरकार ने सड़क बनाया है, आप किसी होटल में जाते हैं या लॉज में रहते हैं तो किराया देते हैं ना, उसी तरह से नेशनल हाईवे पे चढ़ेंगे ना तो एक टोल दीजिएगा। पचास साठ किलोमीटर सत्तर किलोमीटर की दूरी पर हर जगह टोल लगाया रहता है कि इतना दूरी चल गए हैं इतना पैसा दीजिए। तो उसी टोल कलेक्शन को ये करती है। अब ये Fastag का ये लोगो है, इसका जो मोटो एक जो वाक्य होता है वो है इजी टू क्रूज। ये याद रखिएगा, पूछ सकता है कि ये किसका वक्तव्य है, इजी टू क्रूज। तो ये Fastag का, इसको समझते हैं कि Fastag टोटली काम कैसे करता है, ये कितने टाइप का होता है और कितने कलर का होता है और आरएफआईडी टेक्नोलॉजी क्या है। Fastag एक ऐसा सिस्टम होता है जिससे आपसे पैसे को डिडक्ट कर लिया जाता है। इसका प्रयोग दिल्ली मेट्रो या कोई भी मेट्रो बहुत पहले से कर रही है। आप दिल्ली मेट्रो में जाएंगे तो अगर आपको एक दो बार जाना है तो आप टिकट कराएंगे क्वाइन की तरह, लेकिन आप रेगुलर कस्टमर हैं वहां के तो आपको कहा जाता है कि एक काम कीजिए, आप बनवा लीजिए स्मार्ट कार्ड बनवा लीजिए, यानी Fastag बनवा लीजिए। इसमें क्या है कि आप Fastag बनवाइएगा तो उसमें पूछेगा कितना का रिचार्ज कर दे, उसको पांच सौ रुपया दीजिए, छह सौ, हजार जितना करिएगा वो इस कार्ड में आपके रिचार्ज कर देगा। जैसे ही कार्ड आप इस पे दिल्ली मेट्रो के यहाँ पर स्कैनर पे चिपकाएंगे ये फाटक खुल जाएगा। बस यही है Fastag, वहां पे आपको चिपकाना है, फाटक खुल जाना है। तो सरकार ने दिमाग लगाया कि ऐसा ही एक कार्ड हम बनवा देते हैं गाड़ियों पे। बार बार टोल में जाके पैसा पर्ची कटवाओ, टाइम लगता था, लंबी दो दो किलोमीटर लंबी टोल प्लाजा पे लाइन लग जाती थी। तो इसीलिए Fastag अब गाड़ियों में लगा दिया गया। यही है आपका Fastag, इस तरह से दिखता है। इसके ये एकदम समझिए आपका एक मेमोरी, जिस तरह से आपका सिम कार्ड होता है ना वैसे ये भी होता है। उसमें रिचार्ज करा दीजिए, आप अपने सिम कार्ड में लगाते हैं ना रिचार्ज, वैसे इसमें करा दीजिए। इसको गाड़ियों के विंड शील्ड पर लगाया जाता है। विंड मतलब हवा, शील्ड मतलब बचाना। जिस तरह से कोरोना से बचाने वाली कोविड शील्ड दवा है, कोविड से बचाएगी कोविड शील्ड, उसी तरह ड्राइवर को विंड यानी हवा से बचाता है विंड शील्ड, तो इसे विंड शील्ड कहते हैं। इसको लगाने से फायदा ये होता है कि जिस तरह से दिल्ली मेट्रो को आपको स्कैनर के पास जाके आपको ये कार्ड सटाना पड़ता था, इसमें सटाने की जरूरत नहीं है। टोल प्लाजा में ऊपर स्कैनर लगा हुआ है, जैसे गाड़ी जाएगी ऊपर से देख लेगा, हाँ लगाया है, खटाक से काट लेगा। जिस तरह यहाँ पैसा कटा वैसे यहाँ कट गया। कभी कभी क्या होता है दिल्ली मेट्रो में, हम एक बार मेरे साथ भी हुआ था कि ये कार्ड में ना पैसे ही खत्म हो गए, तो वहां गए तो सटाए तो खुला ही नहीं। तो हम पूछे भाई खुल क्यों नहीं रहा है, मेरा कार्ड गड़बड़ नहीं है? तो कहने लगे सर पैसे खत्म है। तो जस्ट इसके बगल में ऑफिस था, हमने वहां पे ले जाके कैश दो सौ रुपया डाल दो, तो उसने रिचार्ज कर दिया, फिर सटाए तो खुल गया। वैसे यहाँ पे भी है, आप क्या कीजिए, इसी टाइप का कार्ड है Fastag, यहाँ अपने विंडशील्ड पे बीच में चिपकाइए, साइड में नहीं चिपकाया जाता है, गड़बड़ा जाएगा, बीच में चिपका लीजिए और आपके पैसा काट लेगा, उसके इस इसके अंदर से पैसा काट लेगा। बाय the वे अगर गए पता चला पैसा ही नहीं है तो बता देगा कि सर आप में पैसा ही नहीं है, तो फिर खुलेगा ही नहीं, वो टोल प्लाजा का गेट ही नहीं खुलेगा।
इस Fastag में आप चाहते हैं तो सौ रुपया रख सकते हैं, मिनिमम सौ रुपया आपको रखना होता है, इसमें रिचार्ज सौ रुपया का होता है और मैक्सिमम एक लाख का रिचार्ज करा सकते हैं। सरकार ने एक और सुविधा दिया कि आपको बार बार रिचार्ज नहीं कराना पड़े दिल्ली मेट्रो के कार्ड की तरह, आप इसे क्या कीजिए, अकाउंट से जोड़ दीजिए कि जब जब कटेगा तो आपके अकाउंट से डाल दिया जाएगा, क्योंकि अकाउंट में तो पैसे नॉर्मल रहते ही हैं। लेकिन देखिए अगर आप Fastag बनवाते हैं तो आप अपने मेन अकाउंट से इसे मत जोड़वाइएगा। कोई भी ऑनलाइन काम करने के लिए एक आप अलग से अकाउंट रखिएगा, या फिर इसी में दो चार हजार रिचार्ज करा के छोड़ दीजिएगा, आराम से आपको फुर्सत हो जाएगा यहाँ पर। तो ये आप इसको समझ गए, ये काम करता है आरएफआई टेक्नोलॉजी पर। ये आरएफआईडी जो टेक्नोलॉजी होती है इसका पूरा नाम होता है रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन डिवाइस है ये, ठीक है। तो ये रेडियो फ्रीक्वेंसी पे एक फ्रीक्वेंसी छोड़ती है जिससे ये पकड़ लेती है। इसमें दो डिवाइस लगे होते हैं, एक को कहते हैं passive, यानी ये शांति से बैठा हुआ है क्योंकि इसमें कोई भी बैटरी नहीं लगी होती है, कोई बैटरी नहीं। जैसे आपका सिम कार्ड एक passive है, उसमें बैटरी नहीं है, सिम कार्ड बाहर रख देंगे तो किसी काम का नहीं, वो आपकी मोबाइल की बैटरी यूज करता है। तो ये passive होता है, ये कहाँ लगा रहता है, Fastag में। इसमें ये passive है, इसमें कोई भी बैटरी नहीं दी गई रहती है। दूसरा डिवाइस होता है जिसे कहते हैं एक्टिव, इसके अंदर बैटरी लगी होती है। ये कहाँ लगा होता है, तो टोल प्लाजा के ऊपर ये लगा होता है, स्कैनर में लगा होता है। तो स्कैनर जो होता है वो एक्टिव होता है, active RFID उसे कहते हैं। और जो Fastag होता है उसे हम लोग कहते हैं passive RFID के नाम से जानते हैं। जैसे ही आपकी गाड़ी टोल प्लाजा में घुसती है तो ब्रेकर लगा होता है, आपको कंप्लीट नहीं रुकना है, थोड़ा सा स्पीड धीमा करेंगे तो ऊपर से स्क्रीन स्कैन कर लेगा आपके किसको, ये जो ऊपर Fastag लगा है, और वहां से अकाउंट काट लेगा, उतना पैसा कट जाएगा, आपको मैसेज आ जाएगा। और अगर अकाउंट में पैसे नहीं है तो फिर वो गेट नहीं खुलेगी, आगे का जो बूम बैरियर होता है वो नहीं खुलेगा, तो वो बताएगा आपको कि सर आपके अकाउंट में पैसे नहीं है, तो फिर आपको मैनुअली देने पड़ेंगे वहां पर। जैसे ये ऊपर से देखिए यहाँ पर स्कैनर लगा हुआ है, ये गाड़ी जा रही है, तो यहाँ से ये वेव छोड़ता है, रेडियो वेव, और ये स्कैन कर लेता है, पैसे जैसे डिटेक्ट हो जाते हैं ये आगे से बैरियर हट जाता है और चली जाती है। इससे टाइम का काफी ज्यादा बचत होता है। इसकी सबसे बड़ी खराबी क्या है कि एक गाड़ी से दूसरी गाड़ी के बीच में कम से कम चार मीटर का गैप रहना चाहिए, वरना अगर चार मीटर का गैप नहीं रहेगा, ये गाड़ी निकली उसी के जस्ट पीछे एक और गाड़ी निकल जाएगी, तो ये स्कैन नहीं कर पाता है। तो मान के चलिए ये आगे वाली गाड़ी निकली और उसी से ये सटा के निकाल लिया ना, तो इसका तो पैसा कट जाएगा बट इसका ये पैसा नहीं काट पाएगा। तो घाटा किसको होगा, इसको तो कोई घाटा नहीं हुआ क्योंकि इसने अपना टैक्स दे के चला गया। और इसमें बैठे ड्राइवर को क्या पता कि मेरा टैक्स कटा कि नहीं, उसे लगेगा कि हाँ भाई मैसेज तो दो चार मिनट बाद जनवरी आता ही है, दो चार मिनट लग जाते हैं, तो इसको लगेगा मेरा कटा होगा पैसा, जबकि देखिए सरकार को घाटा लग रहा है, इसका बच गया, इसका तो जेन्युइन कट गया, इसका घाटा नहीं लगा, ये तो अपना देके चला गया। तो डिस्टेंस जो है वो चार मीटर रहना चाहिए। अब इसमें गवर्नमेंट को घाटा लग जाता है, तो गवर्नमेंट को ये जो बैरियर है ना, बूम बैरियर इसे कहते हैं, ये दो लगाना चाहिए।
एक आगे लगा दे और इससे एक चार मीटर पीछे लगा दे। इससे फायदा होगा कि चार मीटर के गैप में एक ही गाड़ी आ पाएगी। अभी बूम बैरियर केवल आगे की ओर होता है। हालांकि अभी एडवांस Fastag आ गए हैं, अब वो समस्या नहीं रह गई है, धीरे धीरे कोई भी टेक्नोलॉजी सुधर जाती है। Fastag के कुछ पॉजिटिव यानी प्रोज को देख लेते हैं, कुछ नेगेटिव यानी बुराई उसमें जो गलत है कॉन्स को हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले तो भैया ये टाइम बचा देता है। कैश लेन देन में मिलाओ चेंज है या नहीं है, तो लंबी लाइन लगती थी जिससे टाइम बर्बाद होता था, और गाड़ियां स्टार्ट करके रखनी होती थी तो फ्यूल बर्बाद होता था, जिससे कि बहुत ज्यादा मात्रा में पोल्यूशन होता था। पोल्यूशन होगा और फ्यूल तो जलेगा आपका, तो पैसे आपके जाएंगे, तो इससे ये सारी चीजें हो जाएंगी, पैसे आपके कम लगेंगे। आप आराम से ट्रैक कर सकते हैं, क्योंकि जैसे कोई Fastag पार करता है तो मोबाइल पे मैसेज आ जाता है। एक बार मेरा ड्राइवर क्या था, हम क्लास में पढ़ा रहे थे तो सुबह सात बजे घुसते हैं तो एक ही बार ग्यारह बजे क्लास से निकलना पड़ता है। तो हुआ क्या कि ड्राइवर गाड़ी लेके कहीं और चला गया था, लेकिन हमको कैसे पता चला, हमको एक मैसेज आया कि आपकी गाड़ी इस टोल प्लाजा को, मतलब टोल प्लाजा का नाम लिखा रहता है कि यहाँ से पैसे कटे। हम तुरंत समझ गए, यहाँ पे हम फोन किए कहाँ हो, कह सर नीचे ही चाय पी रहे हैं। ऐसे जरा चाय पी रहा है तुम, यहाँ पे क्रॉस किया है तो टोल टोल प्लाजा। तो मैसेज आके आप ट्रैक भी कर सकते हैं कि आपकी गाड़ी कहाँ है। हाँ वो बात अलग है कि अब तो इसका बाप जीपीएस आ गया, वो तो पल पल की रिपोर्ट दे सकता है, लेकिन जीपीएस नहीं है तो टोल प्लाजा क्रॉस करने पर इससे भी पता चल जाएगा। इससे कि गवर्नमेंट को मेन पावर कम लगाना पड़ेगा सबसे टैक्स कलेक्शन की वजह से, जिससे कि करप्शन कम होगा। जितने ज्यादा आदमी बैठेंगे उतने ज्यादा करप्शन करेंगे गवर्नमेंट ऑफिस में, लूटपाट नहीं होगी। लोग क्या करते थे, रात में टोल प्लाजा लूट लेते थे, अगल बगल के आएंगे सर टोल प्लाजा लूट के भाग जाएंगे सर, तो लूट लूट नहीं होगी। दूसरा, कई को दबंग आदमी थे सब, टोल प्लाजा का तो पैसा नहीं देंगे, जाएंगे, जा जाओ ससुरा जाओ अभी यहाँ पे, तो मत दो ना पैसा, वहां पे ऊपर लगा हुआ है टोल आपका वो स्कैनर पकड़ लेगा वहां पे। तो इससे कई सारे फायदे होंगे, लेकिन इसके कुछ घाटा भी है। देखिए कौन सी यानी निगेटिव चीज क्या है कि कभी-कभी जो ऊपर की स्कैनर मशीन होती है ना, इसके ऊपर स्कैन करने वाला, उसमें टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाता है, जिस वजह से वो ससुरा Fastag वाला काम ही नहीं करता है, तो कहेगा उस पे चल जाइए, वो कैश भी नहीं, या तो फिर कैश लेगा या तो दूसरे पे भेजेगा, टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाता है। अब हम लोग के भी एप्लीकेशन पे जो स्टूडेंट एप्लीकेशन के होंगे, देखते होंगे अक्सर कभी टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाता है तो भाई मैसेज दिया जाता है कि आज ये क्लास सस्पेंड है क्योंकि टेक्निकल प्रॉब्लम है। वैसे यहाँ भी टेक्निकल प्रॉब्लम आ सकती है। एक और समस्या क्या है कि गाड़ी के अंदर जो Fastag को चिपकाते हैं उसे बाहर से नहीं चिपकाया जाता, अंदर से चिपकाया जाता है। बाहर से चिपकाएंगे तो बारिश में भीग के चला जाएगा। तो कभी-कभी धूप में गाड़ी खड़ा करने से अंदर से ओवर हीट हो जाता है, और ओवर हीट होने से अंदर का जो Fastag की मेमोरी है वो काम नहीं करती, वो गड़बड़ हो जाती है। तो एक ये समस्या। डबल चार्ज अब की नियम लगा दिया गया है कि अगर आपकी गाड़ी Fastag लाइन में घुस गई और आपके गाड़ी पर Fastag नहीं लगा हुआ है, तो मान के चलिए यहाँ पर टोल यानी जो है वो दो सौ रुपए है, तो आपसे डबल चार्ज कटेगा चार सौ रुपए कि काहे घुसा रहे तुम बिना Fastag का, काहे घुसा, मतलब डबल पेनल्टी। क्यों? क्योंकि सरकार भी चाहती है कि भैया स्मूथली चले कोई भी चीज। दूसरा कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन हो, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन से करप्शन नहीं होता है, सबको पता होता है इस गाड़ी से इतना आया, हिसाब किताब में कोई दिक्कत नहीं होता, दो मिनट में ऑनलाइन हिसाब निकल जाता है, बैंक का स्टेटमेंट मोबाइल से तुरंत निकल जाता है, तो इससे ये फायदा हो जाता है। लेकिन एक सबसे बड़ी समस्या है लोकल लोगों को। लोकल लोगों को क्या है, मान के चलिए एक टोल प्लाजा है, किसी का घर उधर है और दूसरा घर इधर या खेत वगैरह इधर है यहाँ पे, तो अगल यहीं से बार बार जाना है, जैसे वो शहर है यहाँ पे, तो भाई साहब वो एक बार जाएगा तो टैक्स देगा, शाम को ड्यूटी करके आएगा तब देगा, जाएगा आएगा जाएगा आएगा, पागल हो जाएगा भैया जिसका टोल प्लाजा के पास घर है, तो आधा उधर आधा इधर इधर। आप भी अपने शहर में रहते होंगे तो गांव गांव शहर में एक दो किलोमीटर में हमेशा काम आता होगा। सोचिए अगर टोल प्लाजा पार करके जाना हो तो फिर हो गया वहां पे। तो ये एक निगेटिव पॉइंट है। हालांकि गवर्नमेंट ऐसे लोगों के लिए एक अलग से Fastag की व्यवस्था रखी है, उसी में जहां उसे रजिस्टर्ड कराना पड़ता है कि भैया हम लोकल बॉडीज हैं, तो उन्हें छूट मिल जाती है। दूसरी सबसे भयानक समस्या क्लोनिंग की हो जाती है। मेरा Fastag है, अभी ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी है कि मेरे Fastag का हूबहू एक नकली क्लोन बन जाएगा। अब वो तो मेरे अकाउंट से जुड़ा हुआ है या रिचार्ज हमने कराया उसमें, अब वो किसी ने अपने गाड़ी में लगा लिया, पता चला वो टोल प्लाजा पार करेगा, कटेगा पैसा khan sir के यहाँ से। तो इसकी रिपोर्टिंग करनी पड़ती है। हालांकि क्लोनिंग हो जाता है, बहुत सारी चीजों की क्लोनिंग हो जाती है, क्लोनिंग की समस्या। दूसरा भैया प्राइवेसी, ये प्राइवेसी भी एक खतरनाक चीज है। हमारा टोल प्लाजा है तो गवर्नमेंट के पास डाटा है, अब पता चला हमको, हम कभी गवर्नमेंट से हम कहें कि भैया एसएससी में बहुत धांधली हो जाती है, कब रिजल्ट आएगा, कब वैकेंसी आएगी, कितने साल में क्लियर कराओगे कोई पता नहीं है, हम आ रहे हैं अनशन करेंगे दिल्ली में। तो सरकार ने देखा अरे सोचा khan sir दिल्ली आ रहे हैं, बवाल होगा ज्यादा, एक काम करते हैं इनको ट्रैक कैसे किया जाए। तो सरकार कहेगी अच्छा khan sir का तो टोल प्लाजा होगा, टोल Fastag. अब जैसे जैसे हम पार करेंगे, जैसे जैसे उस टोल प्लाजा में गवर्नमेंट को मैसेज आएगा, हाँ, khan sir का गाड़ी यहाँ पार किया, यहाँ पार किया, पता चला कानपुर में हमको गायब कर दी, जा khan sir नजरबंद, एक महीना बाद छूटेंगे। तो प्राइवेसी का भी बहुत बड़ा समस्या है इसमें। तो कोई भी चीज की भैया पॉजिटिव और निगेटिव दोनों होती है। मेरा काम आपको समझा देना था। Fastag को दो कैटेगरी में बांटा गया है और सात अलग अलग कलर में बांटा गया है। टोटल Fastag का जो कार्ड मिलता है एटीएम की तरह, जिसे विंडशील्ड पे चिपकाना होता है, उसके टोटल सात कलर होते हैं और इन्हें दो कैटेगरी में बांटते हैं। पहला एम कैटेगरी होता है, इसमें केवल एक ही टाइप के व्हीकल्स को रखते हैं, वो होता है प्राइवेट व्हीकल या प्राइवेट कार। प्राइवेट कार उसे कहते हैं जिसका नंबर प्लेट व्हाइट कलर से रखता है, मतलब वो हम अपने काम के लिए लगा रहे हैं, उसे हम भाड़ा पे नहीं चलाते हैं या उसे सामान वामान नहीं ढोलते हैं, हम अपने पर्सनल यूज के लिए कर रहे हैं। तो जो उसका कार्ड मिलेगा वो वायलेट कलर का मिलता है, वायलेट कलर का मिलेगा वो। और तो ये एक कैटेगरी हो गई। बाकी जो है एन टाइप, देखिए इसे हम लोग रखें एम टाइप में प्राइवेट व्हीकल को, और जो कॉमर्शियल है, जो भाड़ा ढोने के लिए है, कमाने के लिए है, ये सब के लिए, उसे हम लोग रखते हैं एन टाइप में।
एन टाइप में टोटल छह कलर के आते हैं, तो एन टाइप में जो कलर है वो छह है, तो छह यहाँ एक यहाँ, तो टोटल कलर हो गए सात। और Fastag की कैटेगरी हो गई दो, एक एम टाइप प्राइवेट और एन टाइप में कॉमर्शियल। एन टाइप में अलग अलग को समझते हैं। देखिए अलग अलग Fastag के कलर होते हैं, कलर में कंफ्यूजन नहीं होना है, आपका कलर अलग होगा, आपके एटीएम का भी अलग अलग कलर होता होगा, तो ये अलग अलग कलर के मिलते हैं, बट ये स्पेसिफिक होते हैं, ये कलर इन्हीं को मिलेगा। जैसे पर्सनल गाड़ी है तो आपका वायलेट कलर का मिलेगा, तो ये आपकी पर्सनल गाड़ियों पे लग जाएगा वायलेट कलर का। बाकी ये कलर किसको मिलेंगे अलग अलग गाड़ियों पे, उसको समझते हैं। देखिए अगर आपका कॉमर्शियल गाड़ी है, कॉमर्शियल मतलब जिसपे आप गाड़ी उड़ी ढोते हैं, पिकअप हो गया या फिर आपका लोडर छोटा मोटा हो गया वो सब, तो उसका आपका ऑरेंज कलर का कार्ड मिलेगा Fastag. लेकिन अगर आपकी गाड़ी थोड़ी हैवी लोडेड है बट उसमें दो ही एक्सल है तो ग्रीन कलर का मिलेगा, तो उसका कार्ड बस ग्रीन कलर हो जाएगा। अब ये एक्सल आपको नहीं समझ में आया कि भाई ये एक्सल क्या होता है, तो एक्सल देखिए किसे कहते हैं, ये चक्का है, ये चक्का है, तो दो चक्कों को बीच से जोड़ने वाला ये रॉड जो होता है ये एक्सल कहलाता है। ये व्हील है, देखिए ये व्हील है, ये एक्सल है। जैसे कार है, कार में आपको दो ही एक्सल मिलेंगे, एक ये एक्सल है और एक ये एक्सल है, ठीक है, तो यही दो एक्सल मिलते हैं। जैसे ये कार है, दो एक्सल है, तो एक्सल तो इसमें दो ही है, बट व्हील दो थोड़ी है, व्हील तो चार है, दो ये इस साइड में, दो इस साइड में, तो आप एक्सल समझ गए होंगे। तो एक्सल के हिसाब से आप दूसरा एक्सल देखिए ना, ये गाड़ी है मिलिट्री की, तो इसमें कितने एक्सल है, एक यहाँ एक्सल होगा, दो तीन, तो इसमें टोटल तीन एक्सल है, तीन एक्सल होगा यहाँ पे। इसमें एक्सल गिनिए, एक इस वाले आमने सामने के लिए एक एक्सल होगा, यहाँ दूसरा होगा, तीसरा, चौथा, तो इसमें चार एक्सल की गाड़ी है। तो एक्सल पर ही लोड पड़ता है, बहुत सारा लोड तो ससुरा एक्सल ही रोकता है वहां पर, एक्सल कमजोर रहेगा टूट जाएगा गाड़ी। इसका एक्सल गिनिए ना, एक एक्सल इसके लिए होगा, दूसरा, तीन, चार, पांच, पांच एक्सल की गाड़ी है ये। ये सब देखिए खाली एक्सल है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ये आठ एक्सल की है। देखिए हम चक्का नहीं गिने हैं, फिर समझा रहे हैं, एक्सल है, चकवा तो उधर भी होगा, एक्सल समझ में आ गया आप लोग को। तो उसी तरह जिसमें तीन एक्सल रहेगा वो येलो कलर का रहेगा, येलो कलर का कार्ड मिलेगा उसको। और चार पांच या छह एक्सल का है, मतलब चार के लिए, पांच के लिए, छह के लिए एक्सल के लिए भी पिंक कलर ही रहेगा। अब जैसे ये पिंक कलर, ये चार पांच छह, यही वाला आपको एक्सल दिया जाएगा यहाँ पे, मतलब कार्ड दिया जाएगा। और जिसका सात एक्सल से ज्यादा है, सात एक्सल से ज्यादा है, उसमें स्काई ब्लू दिया जाएगा। जैसे ये स्काई ब्लू है तो ये जिसका जिसमें एक्सल की संख्या सात है या आठ है या नौ, उससे ज्यादा रहेगा तो उसको यही वाला दिया दे दिया जाएगा। और मशीनरीज है सब, जैसे जेसीबी वगैरह हो गया तो उसके लिए ब्लैक कलर का आपको दिया जाएगा Fastag का कार्ड। इस सब का जो एक्सल कार्ड लगा होगा, ये Fastag कार्ड, वो ब्लैक कलर से ही आएगा यहाँ पर, क्योंकि ये हैवी मशीनरीज की कैटेगरी में चले आते हैं। तो I hope आप एक्सल भी समझ गए होंगे, Fastag भी समझ गए होंगे, RFID वगैरह एक टोटल चीज को समझ गए होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।